सब्जेक्ट एडवान्स मैथेमेटिक्स गुरूप टू चैप्टर आपड़े 1 मां कोडिनेट जोमेटरी मां सब चैप्टर 1 आपड़े पोईंट क्लियर करेली दो जे नाव सकेंड चैप्टर स्ट्रेट लाइन सुरेखा first of all general equation of line general equation of line general equation of line is ax plus by plus c equal to 0 where a b c from real and r the condition is square plus b square not equal to 0 आपड़े general equation of line जे एन आपड़े दर्शा भिए x axis y axis x dash y dash in the line l ax plus by plus c equal to 0 एन आपड़े l ना मापी दिदू छा स्ट्रेट लाइन ने अन्ने ते x सक्सिस साथे theta मापनो angle बनावे छे तो कोई पर स्ट्रेट लाइन छे एननो कोईक ढार हसे so एनो धार एकले के स्लो m equal to 10 theta तो आपड़े general equation of line छे ax plus by plus c equal to 0 आज एप्टर माँ आपड़े स्ट्रेट लाइन ना अलग-अलग फर्म आउसे इमा आपड़ों फर्स्ट फर्म के सुरेखानों व्यापक समीकरण general equation of line ax plus by plus c equal to 0 a b अने सी ए रियल नंबर आर माथी लेवाना छे के जिमा टोटली नंबर्स आवेला छे तो आपड़े स्ट्रेट लाइन ना एक्जांपल छोईए example मा 2x plus 3y plus 5 equal to 0 आ एक straight line नो equation छे 4x minus 5y minus 3 equal to 0 आपड़े एक straight line नो example छेगियो now root 3y minus root 2x plus 5 root 3 equal to 0 आपड़े एक्जांपल छेगियो तो कोईपण a,b,c belongs to r लेके कोईपण त्रण नंबर a,b,c तमे r मा थिलियो एना आ टाइप ना फर्म x plus by plus c equal to 0 फर्म ए आपड़े स्ट्रेट लाइन नो equation थेगियो आने कोईपण स्ट्रेट लाइन ने पोता नों काई धाड़ होई छे कि केटला धाड़ मा ए रहे लीचे तो m equal to 10 थिटा ए नो फर्मुला छे तो root 2x plus 3y plus 5 equal to 0 4x minus 5y minus 3 equal to 0 root 3y minus root 2x plus 5 root 3 equal to 0 आ त्रोणे एक्जाम्पल आपड़े स्ट्रेट लाइन ना जोए next topic slope of a straight line slope of a straight line सुरे खानों धाड़ सुरे खानों धाड़ एमा त्रोण रीतरे आपणे धाड़ शोदी शकाई छे आपणने जहे रीतनी value एक्जाम्पल मा आपेली वोई ए रीते straight line नो slope आपड़े फाइन करवानों छे एनो case 1 छे कि जो आपणने straight line x-axis साथे किटला मापनों खुणों बनावे छे एक खुणों आपेलों होई तो धाड़ शोद्वानों समीकरण सुधसे x-axis, y-axis आपड़ी straight line straight line ने आपड़े l नामा पी दाई आणी straight line छे एक सक्सनी धन दिशा चाथे थीटा मापनों खुणों बनावे छे तो धाड़ शोद्वानों सुत्र m equal to 10 थीटा for example आपणने थीटा ने value 30 आपेली छे, 60 आपेली छे whatever, कोई पन angle ने value आपेली होई आपणने धाड़ शोद्वानों के तो धाड़ सोद्वानों सुत्र m equal to 10 थीटा second case case 2 जो आपणने straight line कोई पन बे पोईंट माथी पास सती होई एवा बे पोईंट सापेला होई त्यारे equation सुधाए तो के आपणनों x-axis y-axis x-axis y-axis origin 0 आने आपणे straight line ले ले straight line ले दी छे आपणे L इनो first point आपणने आपेल हुँछे Ax1 y1 second point B X2 y2 आपणने एहुआ किदू छे क्या straight line ले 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 लेण चे इवे पोईंट माथी पास थाए चे आपणने ले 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 लेड़ी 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 अपणने अपणने आपेला छे त्यारे divided by इना x coordinate नो difference x1 minus x2 तो मैं y2 पेला लेशको y1 पच्छी लेशको x2 पेला लेशको x1 पच्छी लेशको पड़ जे प्रोसस करो ए y2 अंशमा y2 लियो शो तो division मा x2 लेवानू छे और जो y1 थी start करो शो तो x1 लेवानू छे तो जहारे तमने कोई पण भी पॉइंट आपे a.x1 y1 b.x2 y2 आपे अन्य स्लोक फाइन करवान अके त्यारे स्लोक नूँ equation m equal to y1 minus y2 x1 minus x2 अन्य हवे case 3 case 3 आपनने रेखानू समी करोन जा आपे दिधेलू होए equation of line x-axis y-axis अन्य equation of line ax plus by plus c equal to 0 आखे आखू equation जा पे लूँ छे त्यारेनो स्लोक कही रीत फाइन थाए तो स्लोक m equal to minus a by b where a is coefficient of x and b is coefficient of y तो त्रोण केस माँ अलग-अलग रीत आपने स्लोक फाइन करी शकी पेला केस माँ आपनने खाली इंगल जा पे छे के स्ट्रेट लाइन छे ए x अक्स साथे किटला माँ अपनो इंगल बनावे छे इंगल हो करती आपने m equal to 10 theta ना formula माँ theta पूट करी अने स्लोक फाइन करवानों छे सेकेंड केस माँ आपने बे पोइंट आपछे के बे पोइंट माथी स्ट्रेट लाइन पास थाई शे त्यारे एनो धाड सूँ थाई छे तो के धाड m equal to y1 minus y2 divided by x1 minus x2 अने थाड केस माँ आपने आखा स्ट्रेट लाइन नू इक्वेशन जाप पे लूशे ने ना उपर थी आपने स्लोक फाइन करवाशे तो m equal to minus y by b वेर a is coefficient of a and b is coefficient of y तो आपने त्रों केस है आना आपने एक्जांपल्स शोई ले ले केस वन ना एक्जांपल ले केस वन ना एक्जांपल्स मां first example Example 1 if straight line L if straight line L make an angle 45 with positive x-axis with positive x-axis then find then find slope of line तियार आपने खाली एंगल जापेलो चाटला आपड़े मां केस 1 नो m equal to 10 theta वाड़ो formula आपले करशू आपने theta 45 आपेला जे तो here theta equal to 45 so slope m equal to 10 theta theta नी value बूट करिये तो 1045 10 function 45 ना एंगल पासे नी value 1 तो आपने आप स्ट्रीट लाइन नो slope मेड़ो वाण यह उजा आपने second example जोई if a straight line if straight line make an angle 120 then find then find slow तो आपने 120 नो खूण आपेलो चे तो here theta equal to 120 then slow m equal to 10 theta theta equal to 120 अब आपणी पासे 120 ना एंगल नी direct table मां कोई value नो थी तो आपने ने factorize करी 10 180 minus 60 और 90 plus 30 पाड़ी शका है तो मारे जे factor पाड़व होए तो में पाड़ी शको छो तो 180 minus 60 इलेके 180 के नेगेटिव एक सक्सिस नी बॉर्डर ये माथ ये अप्ले 60 रिमूट करीए ले second quadrant मा आऊ हो है second quadrant मा 10 function negative so minus नी sign और 180 पास नवाड़ा एंगल पास function चेंज नो थाए 10 नो 10 रेसे so minus 1060 और 1060 नी value चे root 3 so answer slope equal to minus root 3 again I repeat 10 120 आपड़ी पासे last example मा 45 नो एंगल पेलो होतो 45 ना एंगल नी डायरेक आपड़ी पासे value चे 120 ना एंगल पासे नी डायरेक वल्यूम न थी येनए factorize करवा पड़से 90 प्लास 30 factorize करो थो ये तो 180-60 करो 180-60 लेदुचे तो 180 इटले negative x सुक्सिस नी बॉर्डर इमा थी अपड़े 60 रिमूव करीए ये एटले second quadrant मा आवी जहे second quadrant मा 10 function negative चे तो minus 1 अन्य 180 पासा function change नो था है 10 function नो 10 सो answer is minus 1060 अवा 180 ने आपड़ी नाखवाना चे ये चरण निशानी अन्य function change थासे के ने ये चेक करवा माटे चे सो answer is m equal to minus root 3 तो आपड़े case 1 m equal to 10 theta अवाड़ा slope ना equation उपर फी 2 example जो है या ना second case ना examples थार्ड example if straight line फ्सस्त्रोमेन पेस्ट्रोमेन पेस्टेट ओे सामाइब सुर्णाने से सुर्णि वहस्तोमेन टीया टीड दीट लिटS हो पने थे पान इा Сाव बारी स्टर्न Southern अफ अलाइन तियारे आपण नहीं कितो छे कि जो सुरेखा a-35 और b-2-4 माथी पसार थती होई तो a-b रेखानों ढ़ाण शोदो तो आपणने सेकेंड केस माइट लेखे बेए पोइंट सापी दीदा छे इन्हें आपड़े x1y1 और x2y2 नाम आपड़े तो लेट a x1y1 इकोल तो a-35 bx2y2 इकोल तो b2-4 और एक्वेशन अवस्लोव m इकोल तो y1-y2 और x1-x2 x1y1 और x2y2 नी वैल्यू चे आपड़े पास है y1 इकोल तो 5 y2 इकोल तो minus 4 x1 is minus 3 and x2 is 2 then y1 is 5 minus of y2 is minus 4 divided by x1 is minus 3 x2 is 2 minus minus plus 5 plus 4 it is 9 9 divided by minus 5 तो एकेंसल था तो होई तो करवानू बाके as it is तो कोई पर 2 point माथी पास थती रेखानो डार m equal to y2 minus y1 x1 minus x2 then 5 minus of minus 4 minus 3 minus 2 9 upon minus 5 आपड़ने ए भी माथी पासार थती रेखानो डार मेड़ने ए वूज आपड़े second example जोई एना जे वूज example 4 if a straight line if a straight line passes through the point if a straight line passes through the point P minus 5 minus 3 and Q minus 8 minus 9 then find slope of line then find slope of line तो तियार आपणने 2 points a and b जे last example माँ आपए लाहता है a वी जरी ते P आने Q points आपए लाहता है P point ना पर X1 Y1 कोई दे आने Q point next to Y2 कोई दे so let P X1 Y1 equal to minus 5 minus 3 Q X2 Y2 equal to minus 8 minus 9 ता बेक point X1 Y1 X2 Y2 माणी क्या चे now equation of slope M equal to Y1 minus Y2 X1 minus X2 then Y1 is Y1 is minus 3 Y2 is minus 9 so minus minus second time minus X1 minus X2 X1 is minus 5 X2 is minus 8 so minus minus plus minus minus plus minus 3 plus 9 minus 5 plus 8 9 minus 3 it is 6 and 8 minus 5 it is 3 so 6 so 6 divided by 3 it is 2 then slow M equal to 2 तो आप्रे second case ना बे example जोया के कोई पड़ 2 बिन्दू आपेला होई एमा ती पसार दो थी रेखाना डाड आपड़ने आपड़ने शोधवानों के तो एनो एक्वेशन Y1 minus Y2 divided by X1 minus X2 अब आपड़ने third case के जो रेखानों सोमी करोना आपड़न हुए AX plus BY plus C equal to 0 तो पहे रित इस लोग find करवानों आवे एनो एक्जाम्पल आपड़ने जोई example लंबर 5 find this law find this law of a line 2X plus 3Y plus 5 equal to 0 अहीं आपड़ने equation of line आख़ी रेखानों समी करोना आपड़ी दिवेलो शेया अन्ने एना उपरती आपड़नेनो धाल शोध हो छे त्रोने केस मालग अलग भाल्यू आपड़ी छे पहला मां इंगल ने वाल्यू आपड़ी छे सेकेंड केस मां बे पोइंट अलग अलग आपड़ा छे और थर्ड केस मां आख़ू equation of line आपड़ी दिदू छे तो here here straight line 2X plus 3Y plus 5 equal to 0 आपड़ी लू छे एन्ने आपणे जनरल फॉर्म साथे compare करिए तो compare with general form compare with general form AX plus BY plus C equal to 0 AX 2X X नो coefficient A छे आणने X नो coefficient 2 छे बेने compare कर्षू तो एना उपर थी आपणे A नी वाल्यू 2 मोड़े B नी वाल्यू 3 मोड़े आनने C नी वाल्यू मोड़े 5 तो now slope of line M equal to minus A by B Nी वाल्यू आपणे मोड़ी गेई छे आनने B नी वाल्यू आपणे पासे छे 3 so m equal to minus 2 by 3 तो ज्यारे अपड़ने equation of line आपे दिये x plus by plus c आख्या को form थाई जाए त्यारे अपड़ने slope minus a by b ना direct general form थी मड़ी जैसे ये वोज आपड़ने हजी एक equation लाई लाई find the slope of line find the slope of line 2x minus 5y plus 4 equal to 0 तो ये आपड़ने जन्टरल form साथे compare कर सू तो a equal to 2 मर से b equal to minus 5 मर से and c equal to 4 मर से तो now a equal to 2 b equal to minus 5 and c equal to 4 and slope m equal to minus a by b ये आने b नी वालो मड़ी गेए चे 2 upon minus 5 minus minus plus so answer is 2 upon 5 तो आपड़ने त्रोणे केस मां अलग-अलग आपड़े slope of line कई रीते थाई शे इन्हें आपड़े चो एक्जाम्पल जोए now next topic intercepts of a line रेखाना अन्तह खंडो intercepts of a line इटले के रेखाना अन्तह खंडो intercepts of lines शें ए आपड़े जोईए क्या x अक्सिस छे आप y अक्सिस छे ना ओरीजिन छे कोई पन स्ट्रेट लाईने x अक्सिस अन्य y अक्सिस पासे 0 थी केटलू distance कापेलू शे एन्ने intercepts कहे छे x अक्सिस उपर स्ट्रेट लाईन एले 0 थी ए पोईट पासे नू distance कापेलू शे ताने x intercept केवे लगा आपड़ू जे distance छे x intercept अन्ने आ जे distance आपने छे o b y intercepts y intercepts अन्य जे स्ट्रेट लाईन एले छे एन्ने एक्वेशन तो आपनो जेंटल फॉर्म x प्लस by प्लस c एक्वाल टू 0 तो आ x प्लस by प्लस c एक्वाल टू 0 नू x intercepts अन्य y intercepts ना equations x intercepts x intercepts equal to minus c by a and y intercepts equal to minus c by b तो आरी ते बे एक्वेशन उपर थी तमने रेखानो x अन्त अखण अन्य y अन्त अखण नी value मडि जे तो intercepts पूचे येटल आपने x अन्य y बे इंट्रसेप फाइंट करवाना लाईसे पूचे इन्य आपने एक एके ग्सामपल जाएंट करवाना so, example 1 find the slope and intercepts of a straight line 2 x minus 3 y plus 5 equal to 0 अनो आपने slope point find करवानों छे ने intercepts एटलेके x intercept अने y intercept बनने value find करवानों छे अने यह आपने straight line equation आपे लो छे 2x minus 3y plus 5 equal to 0 यहने आपने general form ax plus by plus c equal to 0 साथे compare करी फिला a, b and c नी value find करी ले तो here the straight line to x minus 3y plus 5 equal to 0 यहमा आपने general form साथे compare करशू तो a एटलेके x नो coefficient 2, y एटलेके b नो coefficient minus 3 and c equal to 5, आ त्राणाई value मढ़ी छे, तो सवती बेला आपने slope find करी ले equation आपेल हूँछे, तो एना उपर थी slope आपने direct मढ़ी जाए m equal to minus a by b, एटलेके slope मा a नी value 2, आने b नी value minus 3, minus minus plus तो slope आपने direct मढ़ी जाए छे, नाउ x-intercept, x-intercept equal to minus c by a x-intercept नी value minus c by a, मैं value put करिये, c equal to 5 and a equal to 2 तो x-intercept नी value minus 5 by 2, and last y-intercept equal to minus c by b, b नी value and c, c equal to 5 and b नी value minus 3, minus minus plus, स्वान सरीज, 5 by 3, तो आपेल आपडे कोई कोई कोण स्वान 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 ना, intercept x-intercept नी value minus c by a, नी value minus c by b